लूसेंट संविधान की श्रृंखला को बढ़ाते हुए हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है ये संविधान की विशेषताएं हैं। इससे संबंधित क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं, तो सभी मित्र क्लास में आ जाएं। और जो भी प्यारे भाई बहन हमारे साथ नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। क्या पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपसे, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है, यह आपसे पूछा जा रहा है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भारत, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत का संविधान जो है ये विश्व का सबसे बड़ा एवं लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान है। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू है, क्या पूछा जा रहा है, भारतीय संविधान कैसा है? भारतीय संविधान जो है ये कैसा है यह आपको बताना है। तो याद रखना भारतीय संविधान जो है ये अंशतः कठोर एवं अंशतः लचीला है। बात करें तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का संविधान किस प्रकार का है? भारत का संविधान जो है ये किस प्रकार का है यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थ्री का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नम्य और अनम्य दोनों है, यानी बात करें तो right answer option number C वाले बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के संविधान में भारत को माना गया है। भारत के संविधान में भारत को क्या माना गया है यह आपको बताना है। तो याद रखना राज्यों का संघ यानी राज्यों का यूनियन, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका क्या तात्पर्य है यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उसका राज्य स्तर पर कोई धर्म नहीं है। भारत का राज्य स्तर पर कोई भी धर्म नहीं है। धर्म निरपेक्ष का अर्थ होता है किसी भी धर्म का कहा जाए कोई भी धर्म जो है ये राज्य स्तर पर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? चार कथन आपके सामने दिए गए हैं, कौन सा कथन सही है यह आपको बताना है। क्वेश्चन सिक्स, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सही कथन को बताना है। तो भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है, बिल्कुल सही बता रहे हो, भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है? भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है यह आपको बताना है।
तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यह दूसरों देशों के संविधान से प्रभावित है। ये कथन जो है ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है यह आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर हो जाएगा, भारत का संविधान भारत में संसदीय पद्धति की सरकार की व्यवस्था करता है, बिल्कुल सही है। दूसरा क्या लिखा गया है, भारतीय संविधान द्वारा स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना की गई है, बिल्कुल सही है ये भी। भारतीय संविधान भारत में विधि के शासन की व्यवस्था करता है, तो ये भी सही है। यानी बात की जाए फ्रेंड तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर नाइन, इसका राइट आंसर बताना है। क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन एट क्या था हम देख लेते हैं फिर से, सही है, मुझे लगा कि बीच में छूट गया होगा। क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है की बात कर रहा है तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, संविधान के परिवर्तन के समय ही संविधान मूल कर्तव्य शामिल थे। यानी आपसे कहा जा रहा है कि संविधान के परिवर्तन के परिवर्तन के समय ही संविधान में मूल कर्तव्य शामिल थे। ये कथन जो है बिल्कुल गलत है। बाकी तीनों जो है बिल्कुल परफेक्ट लिखे गए हैं, लेकिन गलत की बात कर रहा था तो ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। संविधान के परिवर्तन के समय ही संविधान के संविधान में मूल कर्तव्य शामिल नहीं थे, यहाँ कह रहा है शामिल थे, तो ये कथन जो है बिल्कुल गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है यह आपसे पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टेन का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। संविधान भारतीय, यहाँ भारतीय की वर्तनी जो है मित्र गलत लिखी गई है। भारतीय संविधान में कई विदेशी संविधान के तत्वों को समावेश किया गया है, तो बिल्कुल किया गया है, सभी संविधानों से विश्व के बहुत सारे देशों से लिया गया है। भारतीय संविधान एकल नागरिकता का प्रावधान करता है, बिल्कुल सही है ये भी। भारतीय संविधान वयस्क मताधिकार की व्यवस्था करता है, बिल्कुल सही है। ये तीनों जो है बिल्कुल परफेक्ट हो जाएँगे, तो यहाँ उपयुक्त सभी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही होंगे। भारत का संविधान है, भारत का संविधान जो है एक ऐसा संविधान है, यह आपको बताना है। याद रखना भारत का संविधान जो है ये कठोर कम लचीला अधिक है। भारत का संविधान जो है ये कठोर कम लचीला अधिक है। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? भारतीय संविधान का स्वरूप जो है ये किस प्रकार का है यह आपको बताना है। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संरचना में संघात्मक भावना में एकता। राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान भावना में एकात्मक है क्योंकि, फिर बताना है आपको।
क्योंकि केवल संसद केवल संसद को संवैधानिक संशोधन प्रक्रिया आरंभ करने का अधिकार है, बिल्कुल सही है ये पॉइंट। दूसरा जो है क्या लिखा गया है, कुछ स्थितियों में संसद, कुछ स्थितियों में संसद को राज्य के लिए कानून बनाने का अधिकार है, ये भी बिल्कुल सही है। अखिल भारतीय सेवाओं के कारण बिल्कुल सही है। यानी बात करें भारतीय संविधान भारतीय संविधान भावना में एकात्मक है इन सभी कारणों से, तो राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे क्या पूछा जा रहा है, बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। कह रहा है भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह, फिर खाली स्थान दिया गया है, तो याद रखना भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह वकीलों का स्वर्ग है, वकीलों का स्वर्ग है। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान का सबसे अधिक प्रभाव किस पर का पड़ा? भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव जो है किसका पड़ा, यह आपसे पूछा जा रहा है। याद रखना भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव जो है ये भारत शासन अधिनियम 1935 का पड़ा, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत के संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव जो है ये भारत शासन अधिनियम 1935 का पड़ा था, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सोलह है, बताइए मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्या पूछा जा रहा है, इसे थोड़ा छोटा कर लेते हैं। निम्नलिखित निम्नलिखित में से यह किससे निर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है? निम्नलिखित में से किससे निर्धारित होता है कि भारत का संविधान जो है ये परिसंघीय है? बताइएगा क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा केंद्र व राज्य के बीच शक्तियों का विवरण, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं केंद्र व राज्य की शक्तियों के बीच के विवरण से यह पता चलता है कि भारत का संविधान जो है ये परिसंघीय है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में प्रजातंत्र किस तथ्य पर आधारित है? भारत में प्रजातंत्र किस तथ्य पर आधारित है यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जनता की सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। प्रजातंत्र का अर्थ होता है कि जब इसमें पूछा जा रहा है भारत में प्रजातंत्र किस तथ्य पर आधारित है, तो जनता को सरकार चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है, यानी चुनना, सरकार चुनना ही प्रजातंत्र कहलाता है, यानी प्रजा का हक होगा कि उसमें किसको चुनना है और किस शासक को बदलना है, यानी सरकार को किस सरकार को चुनाना चुनना है और किस सरकार को बदलना है, ये जनता के पास अधिकार है, ऐसे ही प्रजातंत्र कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने भारतीय संविधान में है, भारतीय संविधान में कितने आर्टिकल्स हैं यह आपको बताना है। क्वेश्चन अठारह का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 350 से अधिक आर्टिकल्स है, यानी बात करें तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है?
भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था जो है ये अपनाई गई है या आपको बताना है। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ब्रिटिश संसदात्मक प्रणाली, यानी right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? यहाँ भारतीय की वर्तनी जो है ये गलत लिखी गई है मित्र, भरतई लिखी गई है, भारतीय की वर्तनी यहाँ देख लीजिएगा। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो याद रखना सर्वोच्च जो है हमारा संविधान होता है। तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान के बृहद होने का कारण है। भारतीय संविधान के बृहद होने का कारण जो है ये क्या है यह आपको बताना है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, सभी मित्र जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश करें। याद रखना भारतीय संविधान के बृहद होने का कारण जो है इसमें संघ तथा राज्य दोनों सरकारों का संविधान है, यानी कहा जाए ये बड़ा इसलिए है क्योंकि इसमें संघ तथा राज्य दोनों सरकारों का संविधान है। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? भारतीय संविधान का अभिभावक जो है ये कौन है? क्वेश्चन ट्वेंटी टू है मित्र, बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना भारतीय संविधान का अभिभावक जो है हमारा सर्वोच्च न्यायालय होता है, यानी सुप्रीम कोर्ट होता है। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, इसका राइट आंसर बताना है, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा जो है ये क्या है यह आपको बताना है। तो मतदान करने का उम्र सीमा जो है ये अठारह वर्ष है भारत में, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। जो भी मित्र जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए मित्र, टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी मकसद नहीं है, हम फास्ट क्वेश्चन करा रहे हैं। अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, क्योंकि आप तो प्रैक्टिस कर रहे हो। ये क्वेश्चन जो है लूसेंट से है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बड़ी बड़ी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आप में पूछे जाने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि अब कंपटीशन जो है ये हाई है, बहुत ज़्यादा सरल सवाल पूछे नहीं जा रहे हैं, तो आपको कुछ टफ सवाल पढ़ने होंगे। तो ये क्वेश्चन जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आपको जल्दी जल्दी प्रैक्टिस करना है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आपको रिवीजन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। फिलहाल ये जो सीरीज चल रही है ये सीरीज पूरी हो जाने पर इसकी पीडीएफ हमारे Telegram channel exam Guruji by Arvind sir पर सेंड की ज, आ, कर दी जाएगी विद आंसर की के साथ। आप इसे पुनः रिवाइज कर लेना। फिलहाल अभी आप इसे अच्छे से पढ़िए, जो नहीं आता है उसे नोट डाउन करिए, शॉर्ट नोट डाउन करिए कि बाद में रिवीजन करने में आपकी कोई प्रॉब्लम ना हो। बाकी पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी ये सीरीज कंप्लीट होने के बाद। यहाँ पूछा जा रहा है भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता है, भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता है, कौन सी विशेषता है यह आपको बताना है। क्वेश्चन चौबीस है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संविधान की सर्वोच्चता, यानी राइट के आंसर ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्दों को स्थान दिया गया है?
भारतीय संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्दों को स्थान दिया गया है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राज्यों का संघ। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं राज्यों का संघ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? भारतीय संविधान में कितने लिस्ट हैं, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। जो तीनों सूचियों में नहीं आते हैं, यानी संघ सूची में भी नहीं होते, राज्य सूची भी में नहीं होते, समवर्ती सूची भी में नहीं होते, तो उन्हें अवशिष्ट सूची में रखा जाता है। अवशिष्ट सूची का प्रावधान जो है ये कनाडा से लिया गया है, ये भी आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने मित्र, संविधान का सर्वोच्च अपना अपराध प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? संविधान का कहा जाए भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, बताइएगा मित्र राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना भारत की जनता से, भारत की जनता से जो है ये भारत का संविधान जो है अपना प्राधिकार प्राप्त करता है। ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है। भारत में वैध प्रभुसत्ता जो है ये निहित है, किसमें निहित है यह आपको बताना है। याद रखना संविधान में निहित है, तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? भारतीय संविधान की संरचना जो है ये किस प्रकार की है यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कुछ एकात्मक कुछ कठोर, यानी right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रही है कि भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है, कुछ एकात्मक है और कुछ कठोर है, तो बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीस है। फिलहाल इसके ऑप्शन जो है दो उधर दिए गए हैं, पढ़िएगा। भारत के संविधान के अधीन निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है? संविधान सर्वोच्च है, संघ तथा राज्य सरकारों के बीच शक्तियों को विषय शक्तियों का स्पष्ट विभाजन। फिर यहाँ दो ऑप्शन दिए गए हैं और फिलहाल दोनों तो सही लग रहे थे आगे के, फिर तीसरा और चौथा और पांचवा दिया गया है। संविधान के संशोधन के लिए विहित प्रक्रिया का अनुसरण करना होता है। संघ की संसद तथा राज्य विधानसभाएं संप्रभु हैं। मूल अधिकारों को परिधि को निर्धारित करने के लिए संविधान की उद्देशिका का अवलंब नहीं किया जा सकता। इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा सही है, तो याद रखना उधर का तो मुझे पहला और दूसरा तो बिल्कुल सही लग रहा था और यहाँ तीसरा जो है ये भी बिल्कुल सही है। पहला दूसरा यहाँ क्या कह रहा है, हाँ मित्र, तो यहाँ पहला, दूसरा और तीसरा जो है सही नजर आ रहा है, लेकिन चौथा और पांचवा बिल्कुल गलत है। उधर का दो क्वेश्चन मैंने जो पढ़ा, दो ऑप्शन वो सही था और तीसरा सही है। तो पहला, दूसरा और तीसरा ये किस ऑप्शन में दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, जो कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया? लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया, यह आपको बताना है। क्वेश्चन इकतीस आपके सामने आ चुका है, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस में। सबसे पहले लिखित संविधान जो ये फ्रांस का है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ये बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अध्यात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ? अध्यात्मक शासन जो है ये सर्वप्रथम कहाँ उदय हुआ? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी राइट आंसर ऑफ तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी मैं बता रहे हैं डी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, इसका क्या पूछा जा रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है की बात कर रहा है। तो कल्याणकारी राज्य, समाजवादी राज्य, राजनीतिक समानता है, लेकिन साम्यवादी राज्य नहीं है। तो इसमें पूछा जा रहा कौन सा नहीं है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी बात करें तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। यूपीपीसीएस 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौंतीस है। कथन दिया गया है भारतीय संविधान अर्ध संघात्मक है, कारण है भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है और ना ही एकात्मक। कोट आपके सामने दिया गया है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, ए और आर दो दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है, तो बिल्कुल सही बता रहे हो। ऑप्शन नंबर ये वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है मित्र, बताइएगा इनमें से कौन सा भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, पूछ रहा है भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है। क्वेश्चन सोच समझ कर बताना। तो इसमें जो है एकात्मक तत्व की बात कर रहा है, तो राज्यों में राज्यपालों की नियुक्ति जो है एकात्मक तत्व है। बाकी बात करें मित्र इसमें राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व जो है ये भी एकात्मक तत्व हो जाएगा। और यहाँ बात करें अखिल भारतीय सेवाएं जो है ये भी एकात्मक तत्व हैं, यानी दो तीन पाँच इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा?
जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही बता रहे हो, दो तीन पाँच बिल्कुल सही वाले ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण हैं। भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण जो हैं ये कौन से हैं, यह आपको बताना है। फिलहाल यहाँ दो तीन नजर आ रहे हैं, जरूर कूट दिया होगा, हाँ यहाँ से कूट दिया गया है। सो समझ कर बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण जो है ये कौन से हैं, यह आपको बताना है। तो यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है। इसमें संसदात्मक रूप से सरकार है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है, ये तो बिल्कुल परफेक्ट है। बाकी चौथा एक दो तीन, एक दो तीन किसमें दिया गया है, तो ऑप्शन बी में ही दिया गया है। चौथा भी पढ़ लेते हैं, यह एक एकीकृत शक्ति का प्रावधान करती है, तो ये गलत लिखा गया है। लेकिन पहला, दूसरा और तीसरा जो है ये बिल्कुल परफेक्ट है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी right answer option number B वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही होंगे। क्वेश्चन सैंतीस आपके सामने आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझी है? निम्नलिखित में से कौन सी व्यवस्था जो है ये भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझी है, यह आपको बताना है। सोच समझ कर बता देंगे क्वेश्चन सैंतीस का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाए संविधान की व्यवस्था के लिए संघीय उच्चतम न्यायालय, राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राज्य व्यवस्था में सर्वोच्च है? निम्नलिखित में से कौन भारतीय राज्य व्यवस्था में सर्वोच्च है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो संविधान होगा जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, तो जो भी मैं तो बता रहे हैं सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे? भारतीय संविधान का आप किस प्रकार वर्णन करेंगे, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विश्व में सबसे विस्तृत संविधानों में से एक है, सबसे बड़ा संविधान है और सबसे हस्तलिखित सबसे बड़ा संविधान है। तो हम कह देंगे विश्व में सबसे विस्तृत संविधानों में से एक है भारत का संविधान। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो जो भी मित्र बता रहे हैं सी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस आपके सामने है, भारत का संविधान मान्यता प्रदान करता है। भारत का संविधान जो है यह मान्यता प्रदान करता है किसको, यह आपको बताना है। बताइएगा क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यकों को बिल्कुल सही बता रहे हो, यानी बात करें तो right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही होगा। तो जो भी मित्र बता रहे हैं सी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ मित्र संविधान की विशेषताओं से संबंधित मैंने 40 क्वेश्चन को अच्छे ढंग से कंप्लीट कर लिया। इसके आंसर की इसके नीचे ही दी गई है, इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी, तब आप इसे पुनः रिवाइज कर लेना। हमारा अगला टॉपिक जो आता है ये संविधान के स्रोत आता है। संविधान के स्रोत से संबंधित पहला क्वेश्चन जो आपके सामने आ चुका है।
क्वेश्चन फर्स्ट आपसे क्या पूछा जा रहा है, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता जो है ये इंग्लैंड से ली गई है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संसदीय प्रणाली। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है? आयरिश संविधान से कौन सा लिया गया है यह आपको बताना है। तो याद रखना आयरलैंड से कौन सा लिया गया है, नीति निर्देशक सिद्धांत। यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत है। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत जो है ये कौन सा है? क्वेश्चन नंबर थ्री का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना भारत शासन अधिनियम 1935 यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत की संघीय व्यवस्था में किसी देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? पूछा जा रहा है भारत की संघीय व्यवस्था किसी देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा कनाडा। जो भी मित्र बता रहे हैं कनाडा बिल्कुल सही बता रहे हो, यानी right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने आ चुका है, क्या पूछा जा रहा है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा ली गई है। समवर्ती सूची जो है ये कहाँ से ली गई है? तो याद रखना समवर्ती सूची की अवधारणा जो है ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ एवं राज्य के बीच शक्तियों का विभाजन इसकी प्रेरणा पर आधारित है। भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ एवं राज्य के बीच की शक्तियों का विभाजन जो है किसकी प्रेरणा पर आधारित है यह आपको बताना है। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कनाडा। संघ एवं राज्य, संघ एवं राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन जो है कनाडा से लिया गया है। तो right answer option number B वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है। मौलिक कर्तव्य जो है ये कहाँ से लिया गया है? तो रूस के संविधान से लिया गया है मौलिक कर्तव्य। तो right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर एट है, क्या पूछा जा रहा है, भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक सिद्धांत किसके संविधान के स्रोत से है? भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित है यह आपको बताना है। तो एट का जो राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड, यानी आयरलैंड से ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? यानी मौलिक अधिकार जो ये कहाँ से लिया गया है, यह आपसे साफ साफ पूछ रहा है, तो याद रखना ये अमेरिका से लिया गया है। यानी मूल अधिकार जो है, मौलिक अधिकार जो है, ये अमेरिका के संविधान से प्रेरित है। तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने में तो क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली जो है ये कहाँ से ग्रहण की गई है? क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर हो जाएगा ब्रिटिश संविधान से। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही होगा। देखिए मित्र, हम क्वेश्चन जो है ये फास्ट करा रहे हैं क्योंकि टाइम वेस्ट करना बिल्कुल भी मकसद नहीं है। चाहे आप एक घंटे भी बैठे रहेंगे, अगर आपको आंसर आता है तो आप एक मिनट में दे देंगे, एक सेकंड में दे देंगे। लेकिन अगर आपको जीके के क्वेश्चन नहीं आते हैं तो चाहे आप एक घंटे बैठे रहेंगे फिर भी आंसर नहीं आने वाला। ये मैथ और रीजनिंग नहीं है कि आप किसी न किसी तरह इसे सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन इलेवन आ चुका है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्या पूछा जा रहा है, भारत के संविधान निर्माताओं के न्यायिक पुनर्अवलोकन के विचार को ग्रहण किया गया है कहाँ से? भारत के संविधान निर्माताओं के न्यायिक पुनर्अवलोकन के विचार को ग्रहण किया गया है, कहाँ से ग्रहण किया गया है? तो याद रखना अमेरिका से ही। यानी बात करें तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कानून के समान कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र बता रहे हैं अमेरिका से ही, बिल्कुल सही बता रहे हैं। कानून के समान संरक्षण जो है कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान में आपात संबंधी उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 और फिर खाली स्थान दिया गया है कि संविधान से लिया गया है। आपात संबंधी उपबंध जो ये कहाँ से लिया गया है? तो सभी को पता है जर्मनी से। यानी बात करें तो राइट आंसर जर्मनी के विमर्श संविधान से। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। तो जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने आ चुका है। भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांतों की संकल्पना कहाँ से अंगीकार की गई है? नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये कहाँ से लिया गया है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन चौदह आपके सामने आ चुका है। तो अभी आपने बताया था आयरलैंड, लेकिन आयरलैंड एक ही ऑप्शन में दिया है, उसके साथ स्पेन दिया गया है, तो बिल्कुल सही है ऑप्शन नंबर आयरलैंड व स्पेन से, ऑप्शन ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश से संविधान से लिया गया है? राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन का नियम जो है ये किस संविधान से लिया गया है, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आयर आयरलैंड से ही लिया गया है। यानी बात करें तो right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया है?
संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के, के संविधान से लिया गया है, यह आपको बताना है। तो याद रखना मित्र, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका के संविधान से। Right answer option number C वाले हमारे सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान में उल्लेखित स्वतंत्रता, समानता, बंधुता की संकल्पना किससे प्रेरित है? भारतीय संविधान में उल्लेखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना जो है किससे प्रेरित है, यह आपको बताना है। तो याद रखना फ्रांस के संविधान से, यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर अठारह है, भारत में कलेक्टर का पद औपचारिक निवेशक शासन के उधार लिया गया। पूछ रहा है भारत में कलेक्टर का पद जो है औपनिवेशिक औपनिवेशिक शासन से उधार लिया गया है किस राष्ट्र से, यह आपको बताना है। याद रखना इंग्लैंड से, यानी बात की जाए कलेक्टर का पद जो है इंग्लैंड से लिया गया है, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। विधि की समझ क्षमता लिया गया है कि संविधान से, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड के संविधान से, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है मित्र, बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। याद रखना इंग्लैंड बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं इंग्लैंड बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार जो है कि संविधान से लिया गया है, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पूर्व सोवियत संघ, यानी right answer option number D यहाँ बिल्कुल सही होगा रूस। नेक्स्ट आपके सामने भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों के स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जर्मनी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी मित्र बता रहे हैं जर्मनी बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपके सामने है संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन कौन सी व्यवस्था शामिल की गई है? संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन कौन सी व्यवस्था शामिल की गई है, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संघीय शासन व्यवस्था, मौलिक अधिकार, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन, यानी बात करें उपयुक्त सभी, right answer option number D बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन चौबीस आपके सामने है, सर भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में से किसने छोड़ा है? भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव जो है किसने छोड़ा है, यह आपको बताना है। तो चौबीस का जो राइट आंसर हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, यानी बात करें तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल सही होगा। भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया है?
भारतीय संविधान में संघवाद जो है ये किस देश से लिया गया है, ये आपको बताना है। तो याद रखना संघवाद शब्द जो है ये कनाडा से लिया गया है। तो right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं कनाडा बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, क्या पूछा जा रहा है? सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान के किस देश से लिया गया है? सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान के किस देश से लिया गया है, यह आपको बताना है। तो ट्वेंटी सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं यूएसए के, तो बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो याद रखना संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किसने अपनाया? कनाडा ने। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। संसद की संसद, भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है। भारत की संसदीय प्रणाली जो है किससे प्रभावित है यह आपको बताना है। बताइएगा मित्र क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो याद रखना इंग्लैंड इसका परफेक्ट आंसर होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों को प्रेरणा कहाँ से मिली थी? याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस की क्रांति से, यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान के संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? भारतीय संविधान के संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका, यानी बात करें तो right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किस देश के संविधान से भारत की संघीय व्यवस्था प्रभावित नहीं है? किस देश के संविधान से भारत की संघीय व्यवस्था प्रभावित नहीं है यह आपको बताना है। बात करें इकतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका से नहीं है, बल्कि संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से बिल्कुल भी है, लेकिन दक्षिण अफ्रीका ये नहीं है। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सोच समझकर आंसर देने की कोशिश करना। सूची वन को सूची दो से मेल कीजिए और दिए गए कोड को सही उत्तर चिन्हित कीजिए। मौलिक अधिकार, राज्य की नीति निषेधक तो मंत्रिमंडल सरकार और केंद्र राज्य संबंध, ये सब कहाँ से लिए गए हैं फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस का। तो मौलिक अधिकार तो है ये सभी को पता है कि अमेरिका से लिए गए हैं, बिल्कुल सही है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये कहाँ से लिए गए हैं? आयरिश के संविधान से लिए गए हैं। पहले चार आएगा उसके बाद तीन आएगा, पहले चार उसके बाद तीन, ये दोनों सही है। उसके बाद मंत्रिमंडलीय सरकार, मंत्रिमंडलीय सरकार जो है ये किसी से संबंधित हो जाएगा तो ब्रिटिश से, यानी बात करें पहले चार तीन एक, फिर केंद्र राज्य संबंध जो है ये कहाँ से लिया गया है तो कनाडा से, कनाडा से हो जाएगा, यानी बात करें तो दो आ जाएगा। तो सबसे पहले चार तीन एक दो, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। तो बी वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे, जो भी बी बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप में पाया जाता है? क्वेश्चन तैंतीस है, याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय। राइट आंसर क्या होगा? डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, इसका राइट आंसर बताना है। संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? संसदीय शासन प्रणाली जो है इस पर सर्वप्रथम जो है किस देश में विकसित हुई? तो ब्रिटेन में। यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा था? बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा था जिसका भारतीय संविधान में गहरा प्रभाव पड़ा? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर होगा भारत शासन अधिनियम 1935। यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए हैं? मूलभूत अधिकार जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? भारत के राष्ट्रपति की राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां जो है किस देश की देन है यह आपको बताना है। तो याद रखना जर्मनी के वीमर संविधान से, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन अड़तीस, भारत के संविधान के निर्माताओं ने मौलिक अधिकार की अवधारणा का उधार लिया था। तो अड़तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा यूएसए के संविधान से, ऑप्शन क्या होगा ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है यह आपको बताना है। न्यायिक समीक्षा, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की विधि, यानी ए बी सी तीनों। राइट आंसर ऑप्शन नंबर D बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं डी बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट आपके सामने हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं? मूल अधिकार जो है किस संविधान से प्रेरित है यह आपको बताना है। तो चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा मूल अधिकार जो है अमेरिका से लिया गया है, जो कि ऑप्शन नंबर ये में है। तो जो भी मित्र बता रहे हैं ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में से कौन कौन सी एक वह मूल आधारिका है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ?
याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भारत शासन अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ इकतालीस क्वेश्चन जो है मैंने कंप्लीट कर लिया। इसमें कौन सी टॉपिक थी? संविधान के स्रोत से संबंधित। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है ये छठा टॉपिक आता है संविधान के भाग। इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए इसे भी हम अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन जो दिया गया है ये संविधान के भाग से संबंधित पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के कितने भाग या कहा जाए अध्याय में विभाजित किया गया है? भारतीय संविधान को पहला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान कितने अध्याय या भागों में विभाजित किया गया है? याद रखना बाईस भाग या अध्याय हैं। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? तो भाग बीस में। भाग बीस में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधी प्रावधान दिए गए हैं? भारत के किस संविधान में संविधान में भाग पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित प्रावधान दिया गया है, यह आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाग नौ। तो जो भी मित्र बता रहे हैं भाग नौ बिल्कुल परफेक्ट आंसर बता रहे हो। नेक्स्ट आपके सामने, संविधान के किस भाग में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान हैं? संविधान के किस भाग में अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों के प्रावधान हैं? क्वेश्चन फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा भाग इक्कीस में। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने, हमारे संविधान के किस किस भाग में तीन सोपानों में पंचायती बनाने की परिकल्पना की गई है? क्वेश्चन फाइव है, सोच समझ कर बताना राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना भाग नौ में ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा भाग नगरपालिकाओं से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सा भाग जो है नगरपालिकाओं से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, याद रखना भाग नौ के ए में ऑप्शन क्या होगा? डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं कि भाग नौ के ए में बिल्कुल सही बता रहे हो, डी वाले बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है यह आपको बताना है। तो याद रखना चतुर्थ भाग में। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। संविधान के भाग एक में निम्न में से किसका वर्णन है?
संविधान के भाग एक में निम्न में से किसका वर्णन है, यह आपको बताना है। याद रखना संघ और उसके राज्य क्षेत्र का बिल्कुल सही है ऑप्शन नंबर ये। संघ और राज्य का क्षेत्र का वर्णन किया गया है संविधान के भाग एक में, तो ऑप्शन क्या होगा, ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अध्याय में जनता को गारंटी मूल अधिकार दिया गया है? भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अध्याय में जनता को गारंटी मूल अधिकार दिया गया है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा, तो याद रखना क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा भाग तीन में, ऑप्शन क्या होगा, ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, भारतीय नागरिकों के मूल अधिकारों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का वर्णन, सॉरी मित्र यहाँ कर्तव्य लिखा गया है, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण जो है ये संविधान के किस भाग में दिया गया है, तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाग चार का में, ऑप्शन ये यहाँ ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा भाग चार के का में। नेक्स्ट आपके सामने भारत के संविधान का भाग चार किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सोच समझ कर आंसर देने की कोशिश करें। तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक तत्व या सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में की गई है? संघीय कार्यपालिका की व्याख्या संविधान के किस भाग में की गई है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा? याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाग पाँच में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र हमारे बता रहे हैं भाग पाँच बिल्कुल सही आंसर बता रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है? यहाँ नागरिकता की बात की जा रही है, याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी मित्र बता रहे हैं कि नागरिकता का उल्लेख जो है भारतीय संविधान के भाग दो में किया गया है, तो ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने आ चुका है, सोच समझ कर आंसर देने की कोशिश करें। कूट दिया गया है और सूची दी गई है, सम्मिलित कर कर बताना है कि कौन सा कूट जो है ये सही है। तो अभी आपने पढ़ा था कि भारतीय संविधान का भाग नौ जो है ये किससे संबंधित है, तो ये पंचायत से संबंधित था। भाग नौ जो है ये किससे संबंधित था, पंचायत से संबंधित था। तो पहले का तीसरा, पहले का तीसरा जो है ये किसमें दिया गया है, भाग ए में ही दिया गया है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ मैंने क्या दिया गया था, भारत के संविधान के भाग जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लूसेंट में दिए गए थे मैंने पूरे को अच्छे ढंग से कंप्लीट कर लिया। मेरा नेक्स्ट टॉपिक जो आ जाता है ये सातवीं टॉपिक है संविधान की अनुसूचियाँ। अब इससे संबंधित क्वेश्चन को हम कंप्लीट करने वाले हैं। संविधान की अनुसूचियों से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आज की इस क्लास में कंप्लीट किया जाएगा। पहला क्वेश्चन जो है, संविधान में भारतीय, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूची है? वर्तमान की बात की जा रही है ना कि मूल संविधान में। बताइएगा राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल बारह अनुसूची है। Right answer option number C यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं बारह अनुसूची, अगर पूछता वर्तमान में ना पूछता मूल संविधान में तो हम आठ कह देते, लेकिन यहाँ वर्तमान शब्द लगा है इसलिए बारह इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। संविधान सभा की प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूची थी? क्या कह रहा है? संविधान सभा में प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आठ। बिल्कुल सही बता रहे हो, आठ वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितनी अनुसूची थी? संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितनी अनुसूची थी, यह आपको बताना है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आठ, ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही होगा। मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो अभी बार बार ऊपर दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, आठ इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी मित्र हमारे बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नवीं अनुसूची जोड़ी गई? तो मूल संविधान में आठ अनुसूची थी ही, पहले संविधान संशोधन पहले संविधान संशोधन में नवीं सूची जोड़ी गई, तो यानी कहा जाए तो पहले संविधान हो जाएगा। बिल्कुल सही बता रहे हो, पहले संविधान संशोधन में नवीं सूची जोड़ी गई क्योंकि आठवीं जो थी ये मूल संविधान में थी, पहला संविधान संशोधन हुआ और इसमें नवीं अनुसूची जोड़ी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बानवे संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी कौन सी अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया? बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी में जो हुआ था उसमें कौन सी अनुसूची भारतीय संविधान में शामिल किया गया, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो याद रखना दसवीं अनुसूची, right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ तब भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई, यह आपको बताना है। तो याद रखना ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई, यह आपसे पूछा जा रहा है। याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में। Right answer option number D यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? भारतीय संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध जो है ये किससे है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो याद रखना द्वितीय अनुसूची जो है ये महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से संबंधित है, यानी right answer option number D यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, भारतीय संघ में शामिल राज्यों भारत संघ में शामिल राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख भारतीय संविधान की किस अनुसूची में है? तो याद रखना प्रथम अनुसूची में राज्यों और संघ शासित प्रदेशों का वर्णन जो है ये संविधान की किस सूची में है? प्रथम सूची में या पहली सूची में? ऑप्शन ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आ चुका है आपके सामने, राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपालों, सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के एवं महालेखक परीक्षक आदि के वेतन से और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, संसद तथा राज्य विधानमंडलों के अधिकारी, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन से संबंधित प्रावधान संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? यानी राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, संसद तथा राज्य विधानमंडल के अधिकारियों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक आदि के वेतन से संबंधित प्रावधान जो है ये किस अनुसूची में है? तो दूसरी अनुसूची में है। ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध जो है किससे है? भारतीय संविधान का तीसरी अनुसूची का संबंध जो है ये किससे है? तो शपथ या प्रतिज्ञान से, यानी बात करें तो सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा, और सॉरी मित्र बी बिल्कुल परफेक्ट होगा। शपथ होता है तीसरी में, दूसरी में वेतन होता है, पहले में संघ एवं राज्य क्षेत्र होता है। तो यहाँ क्या होगा? शपथ तथा प्रतिज्ञान, ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल, बी भी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेरह, संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्य तथा संघ क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों का आवंटन की सूची है? यानी कह रहा है संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ क्षेत्र के लिए राज्यसभा में स्थानों के आवंटन की सूची है। क्वेश्चन तेरह है, सोच समझ कर आंसर देने की कोशिश करना। तो चौथी अनुसूची बिल्कुल परफेक्ट आंसर है, यानी right answer option number D वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से संविधान, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषद से है? तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा छठी अनुसूची बिल्कुल परफेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएँगे। भारतीय संविधान के 22 भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया, इन राज्य भाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? भारतीय संविधान के 22 भागों को राज्य भाषा का दर्जा प्राप्त किया गया है, 22 भाषा का, इन राज्य भाषाओं का उल्लेख जो है एक ही अनुसूची में है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो याद रखना आठवीं अनुसूची में दिया गया है बाईस भाषाओं का वर्णन, ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध जो ये किससे है? तो अभी आपने ऊपर बताया कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची जो है ये भाषाओं के संबंधित है, यानी राज्य भाषा से संबंधित है। ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किसी अधिनियम किसी अधिनियम को भारतीय संविधान की किस अनुसूची में सम्मिलित करने पर उसकी वैधता को उसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, ये किस अनुसूची में दिया गया है? तो याद रखना ये नौवीं अनुसूची में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है, यह आपको बताना है। याद रखना तमिलनाडु इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी बात करें तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये वाले सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे। हाल ही में आंध्र प्रदेश से अलग एक नए राज्य तेलंगाना का गठन हुआ है, इससे भारतीय संविधान की किस सूची में परिवर्तन होता है? हाल ही में आंध्र प्रदेश से अलग होकर तेलंगाना एक नया राज्य बना था, जिससे भारतीय संविधान की किस अनुसूची में परिवर्तन होता है, यह आपको बताना है। यानी उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा अनुसूची एक में, ऑप्शन क्या होगा, ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, क्या पूछा जा रहा है? दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधित विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? तो दल बदल का कानून जो है ये किसमें है? तो सभी को पता है दसवीं अनुसूची में। यानी बात करें तो right answer option number C यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी वन आपके सामने आ चुका है, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची जो है किससे संबंधित है? अभी आपने ऊपर पढ़ा कि दसवीं अनुसूची जो है किससे संबंधित है, दल बदल कानून से। तो राइट आंसर हो जाएगा दल बदल कानून, ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन, जो भी मित्र हमारे साथ नए हैं, मैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि क्लास के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। इस क्लास से तनिक भी आपको हेल्प मिल रही हो तो प्लीज़ क्लास को लाइक कर दो ताकि मुझे भी अच्छा लगे। आप लोग क्लास को देखते हैं, आप लोगों को पसंद आता है और अच्छा लगता है तो प्लीज़ अपना फीडबैक कमेंट में ज़रूर दिया करो। मित्र अगर आप रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो रामबाण ई बुक आपके लिए आ चुकी है, जो आपके रेलवे एग्जाम में चार चांद लगाने वाली है। ये रेलवे सिलेबस को अच्छे ढंग से कंप्लीट करती है, जिसमें जीके है, साइंस है और मैथ है। अभी ये सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ मिल रही है। अगर आप लेना चाहते हैं मित्र तो नवासी अड़तालीस छियासठ छिहत्तर बावन पर मैसेज कर सकते हैं और इस रामबाण ई बुक को ले सकते हैं और अपनी रेलवे परीक्षा को काफ़ी ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं, सिलेक्शन ले सकते हैं, अपनी तैयारी में चार चांद लगा सकते हैं इसे रामबाण ई बुक के माध्यम से। तो बहुत ज़्यादा सस्ता है, यानी सिक्सटी परसेंट ऑफ चल रहा है। इसे लेने के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर लेना, जानकारी प्राप्त कर लेना इस ई बुक के बारे में, वहीं आपको ये ई बुक दे दी जाएगी सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, क्या पूछा जा रहा है? संविधान की छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? छठी अनुसूची जो है किस राज्य में लागू नहीं होती है, यह आपको बताना है। बताइएगा मित्र, क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना मणिपुर में नहीं लागू होती है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके सामने है, आ, सूची दी गई है, सम्मिलित करके बताना है कौन सा कोड सही है। सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड का सही उत्तर का चयन कीजिए। चतुर्थ अनुसूची जो है किससे संबंधित है? षष्ठम और अष्टम और नवम, षष्ठम, सातवीं, आठवीं और नौवीं, चौथी चौथी और सातवीं, आठवीं और नौवीं जो है ये किससे संबंधित है? तो याद रखना इससे चतुर्थ जो है ये किससे संबंधित है मित्र? चतुर्थ तो है ये राज्यसभा से संबंधित हो जाएगी। चौथी अनुसूची जो है ये राज्यसभा से संबंधित हो जाएगी। षष्ठम जो है ये किससे संबंधित होगी? राज्य जनजातीय क्षेत्र से संबंधित हो जाएगी। किससे? जनजातीय क्षेत्र से। अष्टम जो है जो अभी आप, आपने पढ़ाई है भाषा से हो जाएगी। नौवीं जो ये भूमि सुधार से हो जाएगी। यानी बात करें तो पहले तीसरा, चौथा, दूसरा और पहला, यानी बात करें तो ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बहन हमारे बता रहे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। यहाँ भी अनुसूची दिया गया है, सम्मिलित कर बताना है कि कौन सी अनुसूची में के संबंधित विषय दिए गए हैं। सूची वन को सूची दो से सम्मिलित कीजिए, सूची के नीचे कोड को सम्मिलित करना है। आठवीं अनुसूची में क्या है? तो अभी आपने बताया कि आठवीं अनुसूची में राष्ट्रीय भाषा की सूची दी गई, यानी पहले तीसरा आएगा। नौवीं अनुसूची में क्या है? तो नौवीं अनुसूची में सोच समझ कर बताएं। नौवीं अनुसूची में जहाँ है इस अधिनियम के सम्मिलित अधिनियम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र से के बाहर, ये नौवीं अनुसूची में है। दसवीं अनुसूची में क्या है? दसवीं अनुसूची में हो जाएगा दल बदल कानून, बिल्कुल सही है, इसमें दस दल बदल कानून हो जाएगा। ग्यारहवीं पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है। यानी बात करें तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बात करें तो इसमें चौबीस का जो राइट आंसर होगा मित्र डी बिल्कुल सही होगा। सभी बता रहे हैं डी बिल्कुल सही होगा। एक तीन एक दो चार, ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। नेक्स्ट है, ये भी सुमिलित करना है।
और ये भी सम्मिलित ही करना है। सारे क्वेश्चन सम्मिलित करने के आधार पर आ रहे हैं। चलिए जल्दी जल्दी कर लेते हैं। क्वेश्चन जो है ये पच्चीस आपके सामने है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। मित्र सम्मिलित कर कर देख लेना, पहले चौथा आएगा, तीसरा आएगा, फिर पहला आएगा, फिर दूसरा आएगा। Right answer option number B यहाँ बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन छब्बीस आपके सामने, भारतीय, भारत के संविधान की अनुसूची तथा उसके विषय में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है यह आपको बताना है। आठवीं अनुसूची में क्या है? भाषा है, बिल्कुल सही है। आठवीं अनुसूची में भाषा है। दूसरी अनुसूची में शपथ या प्रतिज्ञान के रूप है नहीं। दूसरी अनुसूची में यहाँ वेतन के प्रावधान दिए गए हैं, ना कि शपथ के। तीसरी अनुसूची में शपथ दिया गया है, लेकिन दूसरी में क्या दिया गया है? वेतन से संबंधित दिया गया है, तो यही सम्मिलित नहीं है। बाकी चौथी में राज्यसभा में प्रावधान, राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है और दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून है। तो यहाँ दूसरा जो है ये गलत दिया गया था, यहाँ तीसरे में है शपथ और दूसरे में है वेतन, तो ये गलत है मित्र, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, इसका राइट आंसर बताना है। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित है। ग्यारहवीं अनुसूची जो है किससे संबंधित है? सत्ताईस का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो याद रखना पंचायती राज से संबंधित है, यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। जो भी मित्र बता रहे हैं ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन अट्ठाईस आपके सामने आ चुका है, अट्ठाईस हो चुका है, अट्ठाईस ऊपर है। चलिए अट्ठाईस क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के संविधान की चौथी अनुसूची का सही वर्णन करता है? चौथी अनुसूची का सही वर्णन जो ये कौन सा कथन करता है यह आपको बताना है। तो याद रखना चौथी अनुसूची में इसमें राज्यसभा के स्थानों के आवंटन से संबंधित प्रावधान अतिवृष्ट किए गए हैं। तो क्या होगा? ऑप्शन डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ भी सम्मिलित कर कर आपको बताना है कौन सा बिल्कुल सही है। बताइएगा क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी मित्र बता रहे हो उनतीस का जो राइट आंसर है डी बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी सुमिलित कर कर आप देख लेना मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तीस है, भारतीय संविधान को निम्न में दी गई अनुसूचियों में कौन सी सूची राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्र का ब्यौरा देती है? क्वेश्चन तीस है, सोच समझ कर आंसर देना। तो पहली सूची बिल्कुल परफेक्ट है। पहली सूची जो है ये क्या देती है? नामों की सूची देती है, राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है। तो ऑप्शन क्या होगा? ये यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा। भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई है।
तो याद रखना इसका जो राइट आंसर हो जाएगा प्रथम संशोधन द्वारा, यानी राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नवी अनुसूची जो है ये कब जोड़ी गई? तो प्रथम संविधान संशोधन द्वारा, ऑप्शन ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने आ चुका है क्वेश्चन, क्या पूछा जा रहा है बत्तीस, बताइएगा। यदि भारत संघ को एक नए राज्य का सर्जन करना हो तो संविधान के निम्नलिखित अनुसूचियों में से किसको एक अवश्य संशोधन किया जाना चाहिए? यानी भारत को एक नया राज्य बनाना हो तो किसमें संशोधन किया जाना चाहिए? तो पहले अनुसूची में, ऑप्शन ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर तैंतीस, इसका राइट आंसर बताना है। तैंतीस का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन संविधान की चतुर्थ अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? जो चतुर्थ अनुसूची जो है ये कौन सा वर्णन करता है? तो यह राज्यों के परिषद की सीटों का बंटवारा करता है, यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, इसे भी सम्मिलित कर कर बताना है आपको, इसमें कौन सा कोट जो है बिल्कुल सही लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, सोच समझ कर बताइए। तो डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, डी वाले हमारे सभी मित्र बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, संविधान संविधान भारत के संविधान की किस अनुसूची में निम्नलिखित राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पांचवीं अनुसूची, ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन नई जोड़ी गई अनुसूची नहीं है? नई जोड़ी गई अनुसूची नहीं है तो इसका जो राइट आंसर होगा आठवीं जो थी ये मूल ही संविधान में थी, बाकी नौवीं दसवीं ग्यारहवीं जो है ये जोड़ी गई है, आठवीं जो है ये नई नहीं है, ये मूल संविधान में ही थी, तो ऑप्शन नंबर ये यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है मित्र, इसका सही सुमेलन करना है, उसके बाद बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका ऑप्शन दो है, यहाँ दिया होगा सैंतीस का, ऐसे कर दें तो बहुत छोटा हो जाएगा, यहाँ सुमिलित कर लेना मित्र, इसका जो राइट आंसर होगा सी यहाँ बिल्कुल परफेक्ट होगा, तीसरा चौथा दूसरा और पहला। लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, क्या पूछा जा रहा है? भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान दल बदल निरोध से संबंध रखता है? भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान दल बदल विरोध से, दल बदल निरोध से संबंध रखता है, यह आपको बताना है। अड़तीस का बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दसवीं अनुसूची आप बार बार पढ़ते आ रहे हैं कि दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा दसवीं अनुसूची। तो यहाँ मैंने अड़तीस क्वेश्चन को अच्छे ढंग से कंप्लीट कर लिया जो भारत की अनुसूचियाँ थी, इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लूसेंट में दिए गए थे पूरे को मैंने अच्छे ढंग से कंप्लीट कर लिया है। हमारा अगला टॉपिक जो आता है ये भारत के अनुच्छेद आता है, आठवीं टॉपिक जो है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है मित्र।